मेरे नैनों की प्यास बुझा दे माँ तू मुझे दर्शन दे।
हे एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ व्रत वाले आलू के पराठे जो बहुत ज़्यादा सुपर सॉफ्ट बनते हैं। अगर आप एक बार खा लेंगे ना तो बार बार यही बनाएँगे और यही खाएँगे हर दिन। और इसी के साथ मैं बनाने वाली हूँ आज बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब, जिसका स्वाद आपकी ज़बान से कभी जाएगा ही नहीं, व्रत वाला पनीर, जिसको हमने बहुत ही आसान तरीके से बिना किसी भी ऐसी चीज़ के जो हम व्रत में नहीं खाते उसके साथ हमने बनाया। तो देखिए कितना अच्छा उसका कलर लुकिंग आई है, चटनी है, साथ ही आलू के यमी से सॉफ्ट पराठे हैं। तो चलिए इनको कैसे बनाना है। तो सबसे पहले इसकी ग्रेवी बनाएँगे। ग्रेवी बनाने के लिए हमें लेना है यहाँ पे काजू और जो खरबूजा की मिगी होती है वो। तो मैंने एक चम्मच बड़ा वाला काजू लिया था और एक ही बड़ा चम्मच लिया था खरबूजे की मिगी, जिसको मैंने लगभग दो घंटे पहले भिगो दिया था। अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप एक घंटे पहले भिगो दीजिए, थोड़ा गर्म पानी लीजिएगा, बहुत जल्दी ये भी मतलब फूल जाते हैं। उसके बाद इसमें मैंने थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डाला है, थोड़ी सी डाली है मैंने हरी मिर्च, यानी दो ली है, और इसको हम पीस लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से पीस लेते हैं। यहाँ पर रख दिया कढ़ाई। कढ़ाई में हमने डाला है एक चम्मच घी, सिर्फ एक चम्मच घी डाला है। उसी के साथ हमने डाल दिया इसमें ज़ीरा और दो तीन काली मिर्च साबुत, ये ऑप्शनल है। उसी के बाद जो हमने जो काजू और उसकी मैगी की ग्रेवी बना के रखी थी उसको हम इसमें डाल देंगे, क्योंकि उसे हमें भूनना है। अभी ग्रेवी बनाने के लिए कुछ तो इसमें चाहिए ना, क्योंकि टमाटर भी हम नहीं डाल रहे, प्याज लहसुन का तो सवाल ही नहीं है नौ दुर्गाओं में। तो हमने ये ग्रेवी डाल दी और उस ग्रेवी को हम भूनेंगे अच्छी तरीके से। बहुत जल्दी आसानी से भुन जाती है, बस इसका ध्यान रखना है कि आपको लगातार चलाते रहना, नहीं तो ये नीचे लग जाती है। काजू बहुत जल्दी नीचे जलने लग जाता है, इसलिए इसको चलाना ना छोड़ें। और ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है ना कि आप व्रत में तो व्रत में आप वैसे भी बनाओगे ना तो वैसे भी आप इसको हर दिन बनाना चाहोगे। तो यहाँ पे इस देख सकते हैं मैं इसको लगातार चलाती जा रही हूँ, बिल्कुल भी लगनी नहीं चाहिए कढ़ाई में। अच्छे से इसको भून लेना है। भूनने का साइन आपको पता चल जाएगा, कढ़ाई जो है वो छोड़ने लगेगी, जैसे कि आप देख रहे हैं कढ़ाई छोड़ने लग रही है और मसाला हमारा भुन चुका है। अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे आधी कटोरी दही। दही को मैंने फेंट लिया था अच्छे से और दही डालने के बाद इसको लगातार चलाते रहना है, ये ध्यान रखिएगा। दही डालने के बाद छोड़े ना, इसको चलाते रहें लगातार। तो चलाने के बाद इसमें उबाल आ जाएगा अच्छा सा, फिर आप छोड़ सकते हैं, नहीं तो फिर वो फट जाएगा। अभी इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे कुछ और चीज़ें, जिससे कि आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। मैं सच बता रही हूँ, आप व्रत में एक बार बनाएँगे ना तो आप हर दिन साथ सोचेंगे कि मैं यही चीज़ बना लूँ। एक तो इससे मतलब एनर्जी रहती है इन चीज़ों को खाने से और पेट भी भरा भरा रहता है अच्छे से। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑयल ऑयल दिखने लगा है, घी ऐसे दिखने लगा है। तो मैंने यहाँ डाल दिया इसमें एक चम्मच भर के काली मिर्च। अभी इसके साथ मैंने डाल दिया दो बड़े चम्मच मलाई, जो घर की फ्रेश मलाई, उसको भी थोड़ा सा मैंने मिक्स कर लिया था अच्छे से, इससे कि बाज़ार जैसी जो अमूल की क्रीम होती है ना ऐसी हो जाए। तो यहाँ उसके साथ मैंने मलाई डाल दी है। मलाई डालने के बाद भी उसको अच्छे से उबालना है और थोड़ा सा मैंने मलाई को पोंछ पाँच के भी इसी में डाल दिया है। और देख सकते हैं बहुत अच्छे से मसाला जो है वो पक रहा है। तो पकने के बाद इसमें जैसे कि हमें थोड़ा सा डाल देना है। कसूरी मेथी तो हम डाल नहीं सकते। मैंने यहाँ पे लिया है सूखा धनिया, हरा धनिया जिसको मैंने सुखा लिया था। आप डालें तो डालें, ऑप्शनल है ये। उसके बाद मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया। नमक मैंने बाद में ऐड किया जब सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं तब। तो धनिया जो है वो ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो ही डालें, वरना कोई ज़रूरत नहीं है हो आपके पास तो, क्योंकि कसूरी मेथी तो खाते नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मसाला जो है हमारा बहुत अच्छे से पक चुका है। इसी के साथ मैंने इसमें एक चम्मच डाल दी है चीनी, जिससे कि एकदम इसमें रिच फ्लेवर आएगा, एकदम शाही पनीर जैसा फ्लेवर आएगा। और अब मैंने इसमें डाल दिया है पानी। पानी थोड़ा ही डाला है मैंने, क्योंकि ग्रेवी मुझे ज़्यादा पतली नहीं रखनी है, थोड़ी सी थिक रखनी है, जिससे कि आ, मतलब रोटी पराठे के साथ बहुत अच्छी लगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ग्रेवी डाल, पानी डालने के बाद इसको मैं अच्छी तरीके से पका लूँगी, जिससे कि वो अच्छे से उबाल आ जाएगा। तब तक इसको मैं पकाऊँगी, यानी उबालूँगी इसमें अच्छे से। थोड़ा सा काली मिर्ची मैंने और डाला है, क्योंकि इसमें और कुछ मसाले नहीं डालते हैं, सिर्फ और सिर्फ काली मिर्ची और नमक डलेगा। व्रत वाला व्रत वाला नमक डाला था मैंने। और देखिए अच्छे से उबाल इसको लाने के बाद में हमें क्या करना है, फिर इसके बाद में ऐड करना है पनीर। तो देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे से पक चुका है, जो ग्रेवी है। अब यहाँ पे मैंने पनीर लिया था, ये पनीर मैंने घर पे ही बनाया था, क्योंकि बाज़ार का पनीर हम नहीं ऐड करेंगे, वो पता नहीं इस आ, कुछ डाल के क्या किससे बनाते हैं पता नहीं, खाया नहीं जाता है। हम लोग नींबू डाल के घर में बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पनीर लिया था लगभग डेढ़ सौ ग्राम के करीब, और पनीर के लंबे लंबे पीस डाल दिए हैं। यहाँ पनीर डालने के बाद भी मैं लगभग दो तीन मिनट के लिए इसको और पका लूँगी, जिससे कि पनीर में भी इसकी ग्रेवी थोड़ी सी चली जाए और इसका स्वाद बहुत ही अच्छा सा हो जाए। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा हरा धनिया की पत्ती। देख सकते हैं कितना अच्छा अच्छी लुकिंग जो है वो आ गई है पनीर की, और यहाँ हमारा पनीर बनके हो गया है रेडी। तो चलिए अब कर लेते हैं आटा लगाने की तैयारी, इसके हम पराठे बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक कटोरी लिया है राजगिरी का आटा, और थोड़ा सा मैं लूँगी इसमें साथ में कूटू का आटा। आप सिर्फ एक आटे से ही बना सकते हैं, या कूटू के आटे से, या फिर राजगिरी के आटे से, या सिंघाड़े के आटे से, किसी बना सकते हैं। मैंने यहाँ दो तरह के आटे यूज़ किए हैं, राजगिरी का और सिंघाड़े का, वो सॉरी कूटू का। तो ये मैंने छान लिया है, और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आलू। आलू जो है बॉयल हमें यूज़ करना है, तो मैंने तीन चार आलू लिए थे लगभग। ये आप अपने हिसाब से देख लें, आपको अगर चार आलू लेने तो चार, मैंने मैंने जो है मोटे मोटे आलू थे तो मैंने तीन लिए थे। तो अच्छे से इसको ग्रेट कर लेना है, आलू को मैश नहीं करें, अच्छे से ग्रेट कर लें ग्रेटर से, जिससे कि बहुत अच्छा मतलब एकदम फाइन आटा जो है लग के तैयार हो जाए। अगर फाइन आटा लगेगा ना तभी जो है हमारा पराठा फूलेगा, वरना कहीं आलू की गांठें रह जाएंगी तो फिर आटा फूलने में दिक्कत करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आलू को जो है अच्छे से कस लिया है, और हम इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। मसालों में कुछ नहीं, बस थोड़ा सा ये डालना है काला, काली मिर्ची और वाइट वाला नमक जो व्रत वाला होता है वो नमक डालना है, बस यही डालना है। और चाहे तो आप इसमें अदरक हरी मिर्ची का पेस्ट भी डाल सकते हैं, और मूंगफली के दाने भी डाल सकते हैं, लेकिन मूंगफली के दाने पर्सनली मुझे कम पसंद हैं। तो यहाँ पे मैंने नमक डाला है, काली मिर्ची डाली है और धनिया पत्ती डाल दी है बस। अब अच्छे से इसको गूँथना है। तो पहले आप पानी ना लगाएँ, सिर्फ और सिर्फ पहले इसको आ, इसी से गूँथने की कोशिश करें जो हमने आलू डाला है उसी से गूँथेंगे ना तो ज़रूरत लगे तभी हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पहले इसको आलू से ही गूँथ रही हूँ। ये बहुत अच्छे से आटा लग के तैयार हो जाएगा आलू से ही। इसमें पानी डालने की ज़रूरत मुझे नहीं पड़ी थी क्योंकि मैंने जो आलू लिया था वो लगभग तीन लिए थे, दो बड़े साइज़ का एक छोटे साइज़ का। अगर आप थोड़ा ले रहे हैं तो आपको ज़रूरत पड़ सकती है, वो आप बाद में देख सकते हैं जैसे कि आटा लगाते टाइम, क्योंकि इसका आटा जो है ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाया जाता। ये देख सकते हैं कितना अच्छे से आटा जो है वो लग गया है। और इसको थोड़े से मैं हाथ से मसल मसल के ऐसे करूँगी, थोड़ा सा इसमें मैं ऑयल लगाऊँगी जिससे कि एकदम चिकना हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम रिफाइंड ऑयल ले लेंगे और इसको थोड़ा सा डाल के और अच्छे से गूँथ लेंगे अच्छे तरीके से, जिससे ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और सेट भी हो जाएगा। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से आटा जो है वो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट सा लग गया है। और यहाँ पे इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। आप रखें तो रखें, वरना इसमें कोई ज़रूरत नहीं होती रेस्ट करने की। देखिए आटा कितना बढ़िया सा लग गया है। और अब हम बनाते हैं इसका पराठा। तो पराठा बनाने के लिए मैंने लोई ले ली है। आप अपने हिसाब से मोटा पतला, ज़्यादा पतला तो ये बनता ही नहीं है, थोड़ा सा मोटा बनता है, थिक, जैसे आलू का पराठा बनाते हैं ना वैसा ही बनता है। तो यहाँ पे हम इसका एक लोई ले लेंगे, थोड़ा सा डालेंगे आटा। यहाँ पे चाहे तो आप राजगिरी का आटा ले लें या कूटू का या सिंघाड़े, किसी का भी आटा ले सकते हैं परोथन के लिए। तो देख सकते हैं मैं इसको बेल रही हूँ, बहुत ईजीली ये बेल रहा है। थोड़ा सा आप ज़रूरत पड़े तो और आटा डाल सकते हैं ऊपर से। तो यहाँ पे पराठे को हम बेल लेंगे और तवा हमने पहले से रख दिया है गर्म होने के लिए। देख सकते हैं ये ज़्यादा पतला भी नहीं है, ज़्यादा मोटा भी नहीं है। तो तवा मैंने अच्छे से गर्म करने के छोड़ दिया था। डाला है ऑयल इस पर, घी सॉरी घी डाला है मैंने, और फिर डाला है मैंने इस पर पराठा। पराठा जब नीचे से पच जाएगा ना, हो जाएगा, तब हम इसको पलटेंगे। एकदम से नहीं पलटेंगे तो टूटने का डर थोड़ा सा रहता है इसका। तो बड़े अच्छे हल्के हाथों से इसको कलची की सहायता से पलट लेंगे और जैसे ही नीचे से सिकेगा तब हम इसको पे ऑयल वगैरह लगाएंगे और अच्छे से इसको सेक लेंगे। तो ये पराठा इतना सॉफ्ट बनता है कि आप नॉर्मली दिन में भी इनको, इस पराठे को खाना चाहेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर पराठा जो है वो अच्छे से हो गया था नीचे से, तभी मैंने ऊपर से घी लगाया और इसको देख सकते हैं पराठा जो वो फूलने लगा है। जैसे ही हमने इसको कलछी लगाई और पराठा हमारा फूलने लगा है, देख सकते हैं। तो बहुत अच्छे से इसको सेक लीजिए। इसका जो गैस का फ्लेम तेज़ ना रखें, थोड़ा सा मीडियम ही रखें, धीमे धीमे आंच पर सेकेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से बनता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है खाने में। और ये देखिए एक तो ग्लूटेन फ्री होता है ये आटा, ये नुकसान भी नहीं करता, ना ही आपकी फ़ैट बढ़ाता है, ना ही कोई शुगर पेशेंट भी इस आटे को खा सकते हैं। राजगिरी का आटा जो है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसीलिए मैंने राजगिरी का आटा मंगाया है क्योंकि बच्चे जो है ना डेली व्रत कर रहे हैं तो फिर उस हिसाब से मुझे उनको थोड़ा हेल्दी भी देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से पराठे को अच्छे से सेक लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है पराठे का। इस तरीके से उलटते पलटते हुए पराठे को सेक लेंगे।
देखिए कितना बढ़िया सा पराठा हमारा बनके तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम दूसरा पराठा बना के बेल के मैंने तैयार कर लिया था तो इसी तरीके से मैं दूसरा पराठा भी सेक लूँगी। और इसको भी हमें इसी प्रोसेस से सेम सेकना है, एकदम से नहीं पलटना है, थोड़ा सा नीचे से ये पच जाएगा, हो जाएगा, तब हमें इसको कलची की सहायता से पलट लेना है। और यहाँ देखिए इसी तरीके से मुझे इसको सेक लेना है। दोनों तरफ़ से घी लगा के दबा दबा के और हर एक पराठा जो है वो फूला है, आप देख सकते हैं सारा पराठा फूला है। वो इसी वजह से कि आलू हम अच्छे से जो है मैश कर लेते हैं ना तो उससे और धनिया पत्ती डालें तब ध्यान रखें, एक पत्ती ही डालें ना डंठल ना आए, डंठल जहाँ रह जाएगा फिर वहीं से पराठा जो खुलने का डर रहता है, फटने का तो फिर वहीं से वो फूलने का, फूलता नहीं है। तो यहाँ देख सकते हैं ये भी पराठा मैंने अच्छे से दोनों तरफ़ से धीमी धीमी आँच पे सेक लिया है। ये लीजिए, यहाँ पे लगा दी है मैंने प्लेट पनीर, आप देख सकते हैं कितना सुपर लग रहा है देखने में, चटनी है और ये है पराठा। तो यहाँ थाली लग चुकी है करने के लिए भोजन, आ जाइए आप लोग भी कर लीजिए। और कैसी लगी रेसिपी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाइएगा, बेल आइकन के साथ में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, राधे। तो फ्रेंड्स ये है नेक्स्ट डे, सुबह का टाइम है, पूजा का ही पूजा हमारी मतलब हो गई है, यानी अग्यारी तो हो गई है, पाठ करने बैठ गए हम लोग। तो पूजा का थोड़ा थोड़ा ही मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने कहा ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा हर दिन का तो जिस दिन मैं करूँ उस दिन पूजा तो आपको दिखाई दूँ, जिस दिन वीडियो बने। तो बस मैं यहाँ पर कृष्णा को दिखा रही थी कि ले लें, क्योंकि वो वीडियो बना रहा था, तो यहाँ उसने वह भी शूट कर लिया है। तो यहाँ हमारी पूजा जो है वो हो गई, उसके बाद आरती करेंगे।
बलशाली अष्ट भुजाओं वाली दुष्टों को तुम ललकारती हो मैया हम सब उतारे तेरी आरती। नहीं मांगते धन और दौलत ना चांदी ना सोना मैया ना चांदी ना सोना। हम तो मांगे माँ तेरे एक छोटा सा कोना सबकी बिगड़ी बनाने वाली लाज बचाने वाली सखियों के पथ को संवारती हो मैया हम।
और ये है उसी दिन का शाम का व्लॉग। तो मैं सच बताऊँ मैंने व्लॉग को शूट किया ही नहीं था, क्योंकि व्लॉग बनाने का मुझे कोई लग रहा है कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि व्यूज़ बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं, तो फिर ऐसे मेरा मन भी नहीं कर रहा। काफ़ी सारी मेहनत मुझे लगती है और आप लोग देखते ही नहीं हो, तो फिर मुझे लगता है कि बेकार है बनाना, इतनी मेहनत मैं क्यों करूँ। तो बस यहाँ पर मैंने जो है शाम का शूट किया थोड़ा सा, क्योंकि मैं यहाँ बना रही हूँ बच्चों के लिए मतलब फलार। तो पहले फलार बनाऊँगी, इसके बाद बनाऊँगी खाना। तो यहाँ बड़ा बना रही हूँ, बड़ा बच्चों को बहुत अच्छे लग रहा है। इसमें मैंने रेसिपी शेयर की है दूसरे वाले चैनल पर, इस पर भी की है। तो यहाँ खीर बनाई थी मैंने साबूदाना की और, और मखाने की और चटनी और बड़ा। तो यहाँ पे बच्चे बैठ गए खाने के लिए।
इतनी
कैसा बनाए हम्म? देखो आज हमारे बच्चों को चौथा दिन हो गया व्रत रहते। अच्छा लग रहा है व्रत रहते में?
बहुत।
बहुत अच्छा लग रहा है।
गाइस देखो हम चार दिन तक सताए कर सकते
<laughs> मुझे राघव का डर लग रहा था कि राघव कहीं बीच में छोड़ना दे, पर राघव बहुत अच्छे से कर रहा है और कृष्णा अभी। ये देखिए आज थाली में क्या है? आलू साबूदाना बड़ा, चटनी और साबूदाना की और मखाने की खीर।
बड़ा मेरा।
और ये बनाई है मैंने सब्ज़ी व्रत वाली लौकी की।
मेरा फेवरेट।
सबके लिए बना ली है, सबको बहुत पसंद है व्रत वाली सब्ज़ी। तो ये भी मैंने बनाई है, बच्चों ने नहीं ली है।